आप देख रहे हैं इडिनाव 24 से कपिल चौहार की रिपोर्ट और मनुद्ध गर्जी आप जैसे की मामन क्रिमंडल में हैं बीजी की सक्कार में आपके बार जो बहुत उठापटक चल देगे हैं इसमें आप पकेट है ना जो बीजेपी से भी कुझे लोग सफा में जा रहे ह देखें जब चुनाव आते हैं तो इस तरीकी की बाते होती रहती हैं सच्चा यह है कि भारते जन्ता पार्टी को अगर दो-तिन नेता छोड़कर गए हैं तो उसमें आने वालों का भी बहुत तादात में संख्या है मुर्द आंने के यह और अखाव और जंटा संस्क्राणी थीज़न कावानौ में भारते जन्ता पाट्टी की सब्स् hazraph रही है और आगे भी उत्त परदेश में भार्त्य जल्ता पार्टी की सरकार रही कि पहरते जल्सक्राइब में कियो उत्तर परदेश में जरूरारी उत्तर Rio गर्षाब यह है कि 2022 में अगर भारते जंद्र पार्टी आती है सरकार बनती है तो यहाओ के लिए रोजगर का क्या रहेगा देखे भारते जंद्र पार्टी 2007 से प्रदेश में है और दो साल कोरोना जो वैस्विक मामारी हर जगे तभाई मचाती रही है उससे उत्तर जता नहीं है जिस है कि दुग सकती से हमारी माने प्रदान मंतरी और हमारे मन्य मुख्य मंतरी योगी अधितनाजी निस प्रोणा मामारी जन हित्मे कारेय किये हैं आप सब लोगों ने देखा है वैस्वित कुरोना हमारी से सरकार भी जानती है और हम भी सब जानते हैं कि कुछ दिक्कते आई हैं उनको दूर करने का कारिया 2022 में जो सरकार बनेगी उसे हम है लोगों पार हमें खटाने वी द्रिश्टिम से नहीं देखा जाना चाहिए चुनाग हो या ना हो जो जनीत में हैं लोगों तक हमारे चैनल के मातध्य सबसãy्ति बता सकते हैं क्या क्यारी उन embaixo सब लोगों की द्रिष्टी में हैं आप लोगों ने देखा भी होगा कि उत्तर प्रदेश किस तरीके से गुंडाराज में तब्दील था 2017 से पहले किस तरीके से प्रदेश में गुंडाराज कायम था जब से लोगी जी आई हैं आप लोगों ने देखा होगा कानून व्योस्ता कितनी सुद्रण हुई है हमारी माताई भेने निशन को छोकर रात बे रात में भी भार आजा सकती है दूसरा सडकों का आपने जाल देखा होगा उत्तर प्रदेश में कोई छेतर ऐसा नहीं है सडकों से जोडने का कार है हमारी भारत्य जनता पार्टी योगी जी की सरकार में किया है इतने एक्सप्रेस वे योगी जी ने बनाए है और आगे भी उनका काम शुरू किया गया है तो सब जनता देखती है कि किस तरीके से कारिया भारत्य जनता पार्टी करती है भारतेजन्ता पार्टी का एक मंत्र है सबका विकास सबका साथ सबका विकास पहले सर अपना परीचे दीजिए अपना नाम बदाई और पदबदाई है मिरा नाम मनोजगर्ग है जी और जिला महमंत्री हूं भाजपा गोतम बुद्नगार ठीक है तो आपका क्या कार्या अब जिला महमंत्री भाजपा जो हमारा संध्र का कारिया होता उसा सभंब देगते हैं जैसे अभी 2022 का चुनाव चला है इसके बारे में आप क्या कहना है बहुते जिनता पार्टी और कि वार कितने बहुमर से जीतेगी भारते जिनता पार्टी जो पहले 325 सीटे जीत कर इस बार जीत कहेंगी यह तो सभी सरकार दंब भर रहे हैं कि लेकिन आपका आपकी बार क्या है लोगों के लिए क्या नयाग करेंगी भारते जिनता पार्टी अगर सरकार बनती है तो देखें सब कहती हैं कि हम जीत रहे हैं लेकिन सच्चा ही यह है जंग जंग से आप पूछ सकते हो भारते जिंता पार्टी ने हर छेतर में काम किया है विकास कारिया इतनी किये हैं कि जंता चाह रही है कि योगी जी ध्वारा फिर उत्तर प्रदेश की कमान सबान है सर मेरा सवाल यह है कि आपके जो मंत्री है मोरिय जी वह आपकी पार्टी को छोड़ कर क्यों गए हैं यह सब जानते हैं कि मोरिय जी क्यों पार्टी छोड़ कर गए हैं आप लोगों ने देखा भी होगा और अपने मुख से कबूल भी क्या है कि योगी जी किसी भी गलत कारिया का समर्थम नहीं करते हैं जब पहले वह बस्पा सरकार में रहे उन्होंने वहां किस तरीके से सरकार में मलाई मारी है उसका इस सरकार में उनको वह मलाई नहीं मिल पाई इस कारण से मोरेजी हमारी पार्टी को छोड़ कर चलेगा अभी यूपी में चलना है कि जैसे बिजली का विलें उस पर यूपी सरकार से आ रहा है कि पचास पर सेंट कि हम छोड़ देंगे यह अफसर पहले कारिये क्योंनी में जनहित में जो भी कारिये समय समय पर होते रहे हैं आगे भी अगर कहीं जनहित में कोई भी कारिये करने की जरूरत सरकार द्वारा होगी तो उसे भारते जन्ता पार्टी निसम को छोकर करेगी उसमें चुनाव झाल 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 झाल